Hello students, welcome to Edumitra. So today I am here with the second and the last part of class 9 social science, political science or civics book that is Democratic Politics chapter 2 जो है What is democracy, why democracy, यानी democracy है क्या और democracy क्यों है। Democracy का मतलब होता है लोकतंत्र, यानी लोकतंत्र है क्या और लोकतंत्र क्यों है, ठीक है। लोकतंत्र यानी demo means people and cracy means rule, तो वैसे ही लोक मीन्स पीपल एंड तंत्र मीन्स रूल। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इस चैप्टर को मैंने दो lectures में कवर किया है, तो आज इसका बेसिकली सेकेंड लेक्चर और इसका लास्ट लेक्चर जिसमें हम बात करेंगे आज के अगले टॉपिक के बारे में। तो फर्स्ट लेक्चर में हमने बात किया था What is democracy के बारे में, यानी democracy है क्या। तो अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो पहले जाके फटाफट चैनल पर चेक कर लीजिए, तभी आके इसका सेकंड लेक्चर अटेंड कीजिए, that is why democracy. तो आज के लेक्चर में हम बात करेंगे Why democracy. तो चलिए शुरू करते हैं। सो बिफोर स्टार्टिंग गाइस, अभी तक आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Class 9th के सारे के सारे सब्जेक्ट का एक्सप्लेनेशन, सारे के सारे सब्जेक्ट का नोट, सारे के सारे सब्जेक्ट का क्वेश्चन आंसर्स और सारे के सारे सब्जेक्ट का आपका डाउट्स एंड क्वेरीज, आपको सब चीज़ हमारे चैनल पर इजीली अवेलेबल हो जाएगा। That is also totally free for you guys. So go and subscribe to the channel and enjoy the lectures. So आज हम बात करेंगे किस बारे में, आज हम बात करेंगे Why democracy के बारे में, यानी democracy क्यों है, what is the need of democracy, democracy की हमें क्या ज़रूरत है। सो, मैंने ये बात किया है, ये जो पॉइंट में कन्वर्ट किया है कि democracy की ज़रूरत है, तो हम एक डिबेट के फॉर्म में इसको लेते हैं। चलो ठीक है, कि हम पहले इसके खिलाफ बात करेंगे और फिर हम इसके साथ बात करेंगे, ठीक है, कि democracy के में क्या ज़रूरत है और democracy में क्या लिमिटेशंस है, या आप कह सकते हो कि उसमें कुछ प्रॉब्लम्स है वगैरह वगैरह। सो पॉइंट अगेंस्ट it देखते हैं पहले। There has been criticism of democracy by various people. Okay, so बहुत सारे लोग क्या है जो democracy को क्रिटिसाइज करते हैं, ठीक है, इसका विरोध करते हैं। Okay, and the charges that are, और वो चार्जेस देखते हैं, it creates instability by changing its leader frequently. So अभी हम डिबेट के फॉर्म में ले रहे हैं, ठीक है, इसको हम, हम अभी democracy के अगेंस्ट बात कर रहे हैं, देखते हैं कि इसमें क्या-क्या खामियां हैं और फिर, फिर हम देखेंगे कि इसमें क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो बहुत लोग क्या सोचते हैं कि इससे इंस्टेबिलिटी होती है, इससे अस्थिरता हो सकती है। सोचो आप, अगर when you are what, when you are anything, say you are, suppose this is a company, और इसका कोई बेसिकली चेयरमैन है, हेड है, और वो 20 सालों से है यहाँ है, 20 ईयर्स। तो यहाँ क्या होगा बेसिकली वो अच्छे तरह से कंपनी की अच्छे सारी की सारी बातें को जान पाएगा, वो जान पाएगा कि मेरी कंपनी की what are good, what are merits, what are demerits, हमारी कंपनी की अच्छाइयाँ क्या है, हमारी कंपनी की खामियाँ क्या है। तो फिर क्या होता है, 20 साल बाद वहाँ एक नया पर्सन आता है, वो उसका हेड बना दिया जाता है और इसे रिटायर कर दिया जाता है। सो, तो अब कुछ यह क्या होगा, इसको भी तो 1 टू 2 इयर्स लग ही जाएंगे कि ये जानने में कि इस कंपनी को चलाएं कैसे, इसकी अच्छाइयाँ क्या है, इसकी खामियाँ क्या नहीं, what are merits and demerits. तो यहाँ भी कहा गया है क्या कि DEMOCRACY में क्या होता है कि रूलर्स को बार बार बदला जाता है। जैसे हमारे इंडिया का एग्जांपल ही देख लो, यहाँ क्या होता है बेसिकली हर एक 5 इयर्स पे इलेक्शन किए जाते हैं, लोकल बेसिस पर हो गया, सेंट्रल बेसिस पर या स्टेट बेसिस पर। और वहाँ क्या होता है बेसिकली वहाँ के रूलर्स, वहाँ के हेड चेंज किए जाते हैं। तो ये कहा गया है इसके अगेंस्ट में कि इससे क्या होता है कि इंस्टेबिलिटी होती है, इससे अस्थिरता होती है, ठीक है। तो that is against democracy, okay. तो democracy is about power play and political competition, there is no scope for mortality. So आजकल हमारे कंट्री में या बहुत सारे नेशन में there is so much of corruption. आजकल इलेक्शन क्या हो गया, बेसिकली एक राजनीतिक खेल बनकर रह गया है। एक पार्टी या दूसरे पार्टियों को कोसती है और दूसरे पार्टियां पहले पार्टी को कोसती है। बस यही चला, चलता रहता है कि हम अच्छा कर सकते हैं, आप खराब कर रहे हो, आप अच्छा कर सकते हो या दूसरा खराब कर रहा है, वगैरह वगैरह। कोई नहीं कहता कि we are bad you are good, everybody says कि हमारी पार्टी अच्छी है, आपकी पार्टी खराब है। एंड that no matter कि that party कितना अच्छा कर रहा है, क्रिटिसाइज करने वाले उसको हमेशा क्रिटिसाइज ही करते रहते हैं, दे ऑलवेज क्रिटिसाइज, ओके। तो यही होता है हमारे DEMOCRACY में कभी-कभी कि यहाँ के इलेक्शंस, यहाँ के रूल पे एकदम राजनीतिक खेल बनकर रह जाते हैं। बस एक दूसरे का रूलर टांग खींचने में ही सारा का सारा वक्त बर्बाद कर देते हैं और वो कंट्री पर तो देख ही नहीं पाते। और इससे क्या होता है कि मोर्टालिटी का, मोरालिटी का कोई भी यानी नैतिकता का, अच्छाई का कोई स्कोप ही नहीं रह जाता, क्योंकि क्या होता है कि सारा का सारा रूलर बस ऐसे ही लड़ाई करते करते ही टाइम व्यतीत कर देते हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, बेसिकली हमें ध्यान देना चाहिए बेसिकली हमारे कंट्री पर, because that is first and that is foremost, वो सबसे इम्पोर्टेंट है। तो उसी लिए रूलर्स को यहाँ रिप्रेजेंटेटिव बनाया जाता है। So many people has to be consulted before any issue is solved, it leads to delay. So हमारे कंट्री में क्या है कि हमारे कंट्री में क्या होता है कि एक जो सपोज अगर क्या होता है आपका कोई आप हो, ये this is you और ये आपका पड़ोसी है, This is your neighbour, okay. आपका आपके पड़ोसी से बहुत झगड़ा हो जाता है, ओके। अब क्या होता है, आप दोनों मिलकर जाते हो कोर्ट के पास। क्यों ऐसा? क्योंकि आपके पड़ोसी ने आपकी ज़मीन हड़प ली है, ओके। सो अब क्या करते हो आप, केस कोर्ट करते हो कोर्ट में, ओके। अब केस चलता है आपका, एक महीना ख़त्म, दो महीना ख़त्म, तीन महीना ख़त्म, और ये सालों सालों चलता ही जाता है। तब तक आपका पड़ोसी भी गया, आप भी गए, और आपके बच्चे आ गए इस दुनिया में। ऐसा हो जाता है हमारे कंट्री में कभी-कभी, ठीक है। सो दैट इज़ वाई ये DEMOCRACY में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, व्हाट, कि यहाँ सबके लिए सोचा जाता है। ये भी देखा जाता है कि जो जिसको आप ब्लेम कर रहे हो कहीं वो भी सही है और आप ही गलत हो सकते हो। सो इसलिए बहुत ज़्यादा कंसल्टेंट होता है, बहुत ज़्यादा डिबेट होता है। इसलिए बहुत सारे केसेस हैं हमारे कंट्री में जो दस-दस साल, बीस-बीस साल, तीस-तीस साल तक चले आते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि जिस वकील ने या जिस जज ने उसको उस केस को सुनवाई की थी पहले, वो रह ही नहीं पाता, वो भी चला जाता है, ऐसा ही हो जाता है। तो यहाँ बहुत ज़्यादा डिले होता है, okay. So that is one of the demerit of democracy. So elected leaders do not know the best interest of the people. So एक क्वेश्चन कर सकते हो आप बेसिकली कि यहाँ डिले क्यों होता है। तो यहाँ डिले हम इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ हम एकदम सही करना चाहते हैं। We don't want that the there should be injustice with the victim. यहाँ बस क्या करते हैं कि जो ऑपरेटर है उसी को सज़ा मिलना चाहिए और विक्टिम को हमेशा जस्टिस मिलना चाहिए। और इसके बाद जो, जो ईयर्स मंथ्स लगने के बाद जो डिसीजन आता है वो सब कोई के लिए एक्सेप्टेबल होता है। क्यों? क्योंकि ये सारे के सारे चीज़ों को देखकर यहाँ डिसीजन लिया जाता है, या बहुत फास्टली बहुत अनलिटरली कोई भी ऐसे डिसीजन नहीं लिया जाता है। सो जो इलेक्टेड लीडर्स होते हैं वो क्या, वो लोगों के इंटरेस्ट के बारे में ज़्यादा नहीं जानते हैं। क्यों? क्योंकि वो ऐसे ही इलेक्ट हो जाते हैं, फाइव ईयर्स बाद उनका टर्म ख़त्म, ठीक है। अगली बार बने तो ठीक है, नहीं बने तो गए। फिर दूसरा रूलर आया, हो सकता है वो टेन ईयर्स तक रह जाए, फिर टेन ईयर्स बाद वो भी गया। ऐसे ही अनलिटरली चेंज होते रहता है बहुत जल्दी जल्दी से। तो फाइव ईयर्स बहुत छोटा पीरियड होता है किसी बड़े स्केल के काम को करने का। तो क्या होता है बेसिकली, एक रूलर ने स्टार्ट तो कर दिया, तब तक उसका क्या हुआ कि उसका कार्यकाल खत्म हो गया, वो गया, वो काम वही गया बंद। फिर नए रूलर ने आया, इसको हटाओ भाई हम दूसरा काम करेंगे, सो वो शुरू हुआ, ठीक है। तो वो टेन ईयर्स तक रह गया सपोज, तो उसने काम कर दिया मान लो। अब नया रूलर आया, दैट इज नॉट गुड, हटाओ इसको, हम अपना दिखाएंगे। सो यहाँ क्या होता है, बस पॉलिटिकल सिस्टम यहाँ बस खेल बनकर रह गया है। लेकिन DEMOCRACY के इसके साथ साथ बहुत सारे फायदे भी हैं, हम इसके आगे बात करेंगे। तो जैसा कि मैंने बताया था, it leads to corruption, it's based on the electoral करप्शन। तो यहाँ क्या होता है, हमारे इंडिया में बहुत बार पाया गया है कि पेड वोट्स लिए जाते हैं, यानी लोगों को पैसा देकर, लोगों को मनी देकर वोट्स खरीदा जाता है। तो that is very very bad, that is corruption. Okay, so ordinary people do not know what is good for them, so decision making should be left to them. तो आम आदमी ये नहीं जानते कि उसके लिए क्या अच्छा है, क्या भला है, क्या बुरा है, वगैरह वगैरह। सो डिसीजन क्या होना चाहिए कि उनके हाथ में नहीं छोड़ना चाहिए, ऐसा यहाँ कहा गया है। किसके खिलाफ? DEMOCRACY के खिलाफ। लेकिन DEMOCRACY क्या है? DEMOCRACY है रूल बाय द पीपल। यहाँ लोग ही सब कुछ होते हैं, लोगों के ही हाथ में सब कुछ होता है। So will move on to next topic, what is it? अब हम ख़त्म कर लिया बेसिकली, नया टॉपिक देखते हैं, that is argument for democracy. ओ ठीक है, हम DEMOCRACY के लिए आर्गूमेंट करेंगे। अब DEMOCRACY के साथ बात करते हैं, ठीक है, कि DEMOCRACY है क्या है, तो क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों इतना वो एफिशिएंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, क्यों सारे के सारे देश सारे का सारा टाइप छोड़कर, वो ऑटोक्रेसी छोड़कर, एरिस्टोक्रेसी छोड़कर, मोनार्की छोड़कर, डिक्टेटरशिप छोड़कर, ब्यूरोक्रेसी छोड़कर वो क्या करते हैं, DEMOCRACY को अपनाते हैं, ऐसा क्यों? ठीक है, तो DEMOCRACY के साथ बोलते हैं अब उसके लिए उसका मेरिट्स क्या है, उसके एडवांटेजेस क्या है। तो democratic government is more accountable form of government. तो ये क्या है, और ज़्यादा अकाउंटेबल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है बाकी सारे फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के कम जो हम कंपेयर करते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ लोगों के द्वारा या rulers are elected by the people, या लोग ही अपने रूलर्स को इलेक्ट करते हैं, या लोग ही अपने रूलर को सेलेक्ट करते हैं। तो यहाँ के जो लीडर्स होते हैं, यहाँ के जो रूलर्स होते हैं, they are elected by the people. So इसीलिए क्या होता है कि उनको आंसर करना पड़ता है कि लोगों को कि I have done this, then what is the reason behind it. यानी आपने देखा होगा कि हमारे प्राइम मिनिस्टर या हमारे प्रेसिडेंट, हमारे चीफ मिनिस्टर, यानी वीकली वीकली या मंथली मंथली जो टीवी पे आते रहते हैं कुछ कुछ बताने के लिए हमें। क्यों? Because they are accountable. Media हमें हमारे लिए, मीडिया क्या करती है, जाके रूलर से क्वेश्चन करती है। क्यों? Because rulers are accountable to the people. लोगों को भी जानना जरूरी है कि उनके रूलर ये कर रहे हैं काम, ये कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, उससे हमारा बेनिफिट होगा या उससे हमारा लॉस होगा, ये हमारे लिए फ़ायदेमंद है या नहीं, या वो हमारे लिए नुकसान का काम करेगा। तो इसीलिए क्या होता है, यहाँ के रूलर्स जो होते हैं, यहाँ के जो लीडर्स होते हैं, वो लोगों के लिए अकाउंटेबल होते हैं। So democracy improve the quality of decision making. Okay, so here what happens, देखो फॉर एग्जांपल आप ले लो मोनार्की। मोनार्की में क्या होता है, किंग बना, उसका सन, उसका सन, ऐसे ऐसे चलता जाता है। फिर आता है ऑटोक्रेसी, एरिस्टोक्रेसी। इसमें क्या होता है, एक पार्टिकुलर पर्सन होता है, वो क्या होता है, ग्रुप ऑफ सिस्टम होता है, जहाँ वही लोग होते हैं जो वहाँ रूल करते होते हैं। अब क्या आता है डिक्टेटरशिप। इसमें क्या होता है, एक इंसान होता है, दैट इज नोन एज तानाशाह। फॉर एग्जाम्पल आप कहाँ कंसिडर कर सकते हो, आप ले सकते हो example we are Korea, so that is Kim Jong Un, that who is that dictator of that particular place. तो वहाँ क्या है, total things are controlled by him. जब तक ये चाहे तब तक ये वहाँ रूल कर सकते हैं। There is no election, no right of the people, people has no right to elect their leaders, no votes, no decision making, nothing. तो इससे क्या होता है, DEMOCRACY में क्वालिटी होता है, डिसीजन मेकिंग प्रोसेस एफिशिएंटली हो पाता है, लोगों के हाथ में राइट होता है कि वो डिसीजन मेकिंग में अपना पार्ट दे सके। Okay, so democracy provide a method to deal with differences and conflict. Yes, that is also very very good and very efficient thing that we are gonna see in democracy, that democracy provides, वो एक method provide करता है कैसा डील करने के लिए, सामना करने के लिए with differences and conflicts. Okay, तो देखो जैसे हमारे इंडिया के कंट्री की एग्जांपल है, यहाँ बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, ठीक है, बहुत ज़्यादा लैंग्वेजेस है, बहुत ज़्यादा कस्टम्स है, बहुत ज़्यादा कास्ट है, बहुत ज़्यादा क्रीड्स है, बहुत ज़्यादा रिलीजन्स है, बहुत ज़्यादा कॉस्ट्यूम्स है, बहुत टाइप का फूड है, बहुत टाइप ऑफ पीपल है, या आप कह सकते हो डिफरेंट कॉम्प्लेक्शन है, डिफरेंट कलर है, डिफरेंट जेंडर है, वगैरह वगैरह। तो हमारे इंडिया में बहुत वैरायटी है, बहुत डाइवर्सिटी है, बहुत भिन्नता है लोगों में, तो फिर भी वो एक साथ मिलकर रहते हैं, ठीक है। That is why because we have nationalism का फीलिंग है हमारे पास। हम क्या है, किसी भी कास्ट के हो, we are either Hindu of Hindu, either of Islam, either of Sikh, either of Christianity, no matter, the only thing our identity is what, we are Indian, we are Hindustani. Okay guys, लेकिन कभी-कभी क्या होता है, कुछ कन्फ्लिक्ट्स हो जाते हैं, लड़ाइयाँ छोटी बड़ी हो जाती हैं रिलीजन्स के बीच में। एक रिलीजन क्या कहता है आई एम गुड, दूसरा क्या कहेगा I am good, तो ये क्या होगा उसके बीच में, दोनों के बीच में बेसिकली डिस्पैरिटीज हो जाएगी, ये उस पर हमला करेगा, ये इस पर हमला करेगा। तो इसके लिए क्या होता है, बेसिकली गवर्नमेंट को उसमें अपना हस्तक्षेप करना पड़ता है। So that is why what happened, democratic country में सारे के सारे रिलीजियंस, और India is secular country, okay, सारे के सारे धर्मों को इक्वली ट्रीट किया जाता है। सो, यहाँ क्या होता है बेसिकली जो भी कन्फ्लिक्ट होगा, जो भी डिफरेंसेस होगा, सारे के सारे जो कास्ट हो गया, क्रीड्स हो गया, कस्टम्स हो गया, फूड वगैरह वगैरह, तो हमारी गवर्नमेंट क्या करती है कि सबको इक्वली ट्रीट करती है। वो नहीं चाहती है कि कोई भी कास्ट है, कोई भी जो रिलीजन है, उसका एथिक्स को कोई भी चोट पहुँचे। वो सारे के सारे रिलीजन्स का मोरल प्रिंसिपल सेट को देखे के ही काम किया करती है। So democracy enhances the dignity of the citizen. तो डेमोक्रेटिक कंट्री में, एक लोकतांत्रिक देश में सिटीजन का मान बढ़ जाता है, सिटीजन का सम्मान और बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि वही वो लोग होते हैं जो सरकार चलाते हैं, सरकार को चुनना उनके हाथ में ही होता है। They are the person, they are the citizen of the country, they elect the rulers, because rulers are of the people, for the people and by the people. इसीलिए इससे लोगों का सम्मान बढ़ जाता है। It allows us to correct our mistakes. यहाँ अलाउ किया जाता है हमारे मिस्टेक को करेक्ट करने के लिए। क्यों? क्योंकि यहाँ लोग क्या कर सकते हैं, अपना स्पीच दे सकते हैं, यानी वो अपना ओपिनियन शेयर कर सकते हैं, वो रूलर को बता सकते हैं कि you are doing this bad, this should be that, that should be this, यानी ये अच्छा है, ये बुरा है, व्हाटएवर। यानी यहाँ के जो लोग हैं वो रूलर्स को कुछ भी सजेस्ट कर सकते हैं। और यहाँ एक ही पर्सन रूलर नहीं होता है कि वो कोई भी डिसीजन आसानी से ले सकता है। यहाँ पूरी की पूरी गवर्नमेंट बॉडीज़ होती हैं जहाँ बहुत सारे लोग होते हैं और यहाँ बैठ कर आराम से एक दूसरे से डिस्कस करके डिसीजन लिया जाता है। तो इसीलिए इसका एक फीचर्स ले सकते हैं, एक फंक्शन क्या हो सकता है कि यहाँ जो मिस्टेक्स है उसको करेक्शन करने की यहाँ आपको आज़ादी मिल जाती है। सो आई होप गाइस आपको इसके पक्ष में भी जो हमने इसको कंपेयर किया फॉर एंड अगेंस्ट आपको समझ में आ गया होगा। Finally finally we are here with the last topic of the chapter, that is broader meaning of democracy. यानी DEMOCRACY को अगर हम बॉर्डर रूप में लें, यानी बहुत बड़े रूप में लें, तो इसका अर्थ क्या निकलता है। So democratic ideas can be practice into various decision making process. So democracy के आइडिया को हम बहुत डिसीजन मेकिंग प्रोसेस, ठीक है, यहाँ हमारे पास क्या फंडामेंटल्स है, हमारे पास है राइट ऑफ एजुकेशन, हमारे पास हम एजुकेशन ले सकते हैं आप फोर्टीन ईयर्स तक फॉर फ्री। हमारे पास क्या है, राइट ऑफ रिलीजन, रिलीजन है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, हमारे पास राइट टू एजुकेशन है, और हमारे पास राइट टू स्पीच है, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन है, वगैरह वगैरह। तो इंडियन सिटीजन्स के बेसिकली सिक्स राइट गारंटी किए जाते हैं, and one of the right is right of what, right of speech. हम हमारे बोलने का अधिकार दिया गया है, यानी हम डिसीजन मेकिंग में अपना पार्ट दे सकते हैं। So this is very good thing about democracy that the citizens, वहाँ के लोगों को, वहाँ के पीपल को ये राइट होता है कि वो डिसीजन मेकिंग में अपना पार्ट दे सके। इन ब्रॉडर सेंस, अगर इसको हम बड़े पैमाने पर बात करें, अच्छे से इसके बारे में सोचें, DEMOCRACY को हम डीप में पढ़े तो इसका अर्थ क्या निकलता है। In broader sense no country can be completely democratic. Okay, कोई भी देश पूरे तरह से डेमोक्रेटिक नहीं हो सकता है। No country can be completely democratic. Why? कोई कंट्री पूरी तरह से डेमोक्रेटिक क्यों नहीं हो सकता है? So as we saw that हमने DEMOCRACY के विपक्ष में हमने बहुत सारी बात की थी। तो क्या होता है बेसिकली, कोई भी कंट्री हो, ये सारे के सारे सेट, सारे के सारे प्रिंसिपल उनसे फॉलो नहीं होते हैं। वहाँ हो सकता है कि इंस्टेबिलिटी हो जाए, या वहाँ हो सकता है पॉलिटिकल कंपटीशन हो जाए, वहाँ हो सकता है इश्यूज आ जाए, जो रूलर्स अपने इंटरेस्ट के बारे में सोचने लगे, करप्शन आ जाए, या ऑर्डिनरी पीपल को डिसीजन मेकिंग में उनको न-, नहीं दिया जाए उनका योगदान, डिसीजन मेकिंग केवल रूलर्स पे ही हो जाए, ऐसा हो सकता है। तो ये बेसिकली क्या होता है हमारे कंट्री में, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, ठीक है। सो और एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम हमारे कंट्री में व्हाट, हमारे पॉलिटिकल पार्टीज़ का, हमारे DEMOCRACY का, हमारे जो इलेक्शंस होते हैं, सबसे बड़ा प्रॉब्लम है that is what, that is dynastical succession. Okay, इसके बारे में आप आगे के क्लासेस में पढ़ोगे, लेकिन आपको इस बारे में हम कुछ बता देते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे पार्टीज क्या होती है, जैसे for example this is party A, this is party B.
तो इस पार्टी में क्या है, this is person 1, this is person 2, this is person 3, ठीक है। ये, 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 they are the member of the party. ये ना पहले इसको जानते थे, ना पहले इसको, ना इसको। पार्टी बनने के साथ साथ ये आपस में जुड़े हैं। लेकिन पर्सन बी में क्या है, पर्सन ए माँ हो गई, पर्सन 2 बेटा हो गया, पर्सन 3 हो पापा हो गया, वगैरह वगैरह, या पर्सन 4 बहन हो गई, और वही पार्टी के अंदर आ गए सारे के सारे, ठीक है। और फिर बहुत सारे लोग हैं, पर्सन 5 हो गया, पर्सन 6 हो गया, ठीक है। सो इनको नहीं पहचानते हैं, ये अलग से इस पार्टी में जुड़े हैं, ठीक है। तो इस पार्टी में क्या होता है, कुछ दिन ये बने, अभी प्राइम मिनिस्टर बन गए, ओके, सो इनको पार्टी का हेड बना दिया गया, प्रेसिडेंट। अब क्या होता है, अगले इलेक्शन में ये प्राइम मिनिस्टर बन गए, सो अब थर्ड वाले को इसका हेड बना दिया जाता है। हो सकता है अगले पार्टी में इनको होम मिनिस्टर बना दिया जाए, इनको फाइनेंस मिनिस्टर बना दिया जाए। तो ऐसा क्या होता है कि रिदम मेंटेन रहता है। लेकिन जो डिनास्टिकल सक्सेशन में क्या होता है, ऐसे भी पार्टीज हैं जहाँ अभी फादर रूल कर रहे हैं, तो कुछ समय बाद मदर रूल करेंगे, फिर सन रूल करेगा, फिर डॉटर रूल करेगी, और ये सारे लोग नीचे ही पिसते रह जाते हैं। इनको पार्टी में कभी भी ऊंचा पद, कभी भी बड़ा डेजिग्नेशन नहीं दिया जाता है, because what many political parties in India has dynastical succession, बस उसके फैमिली मेंबर्स को ही बड़ा बड़ा पद दिया जाता है। So that is why it is like that कि हमारा DEMOCRACY में कोई भी नेशन पूरा वर्ल्ड में पूरी तरह से एक डेमोक्रेटिक नेशन नहीं कहा जा सकता, क्योंकि एक डेमोक्रेटिक नेशन में बहुत सारे एस्पेक्ट होते हैं जो बहुत सारे कंट्रीज फॉलो नहीं कर सकते हैं। तो the features of democracy are only minimum condition. तो the features of democracy क्या है, बहुत कम ही कंडीशन हैं, यानी DEMOCRACY के हमारे पास बहुत सारे फीचर्स दिए गए हैं। हमने पढ़ा कि What is democracy, हमने पढ़ा DEMOCRACY क्यों इंपॉर्टेंट है, तो ठीक है, तो क्या इसके एस्पेक्ट है, क्या इसका मेरिट्स है, क्या इसका डिमेरिट्स है, वगैरह वगैरह। So a lot can be done towards achieving real democracy. तो असली DEMOCRACY को पाने के लिए बहुत सारा काम करना पड़ता है। हमें क्या करना पड़ेगा, किसी भी डिसीजन मेकिंग प्रोसेस को एफिशिएंट बनाना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि जो मिस्टेक्स है उसको अच्छे से करेक्ट कर सकें, कन्फ्लिक्ट ना हो, फाइट ना हो, लड़ाइयाँ ना हो, या गवर्नमेंट अच्छे से चुन पाए। Government should be accountable to the people, ना ही डिनास्टिकल सक्सेशन हो, ना ही पार्टी में कोई तरह का डिस्पैच हो, पार्टी में सारे के सारे लोग इक्वल एक दूसरे के साथ मीटिंग करें, फिर ही अच्छे से उसका रिप्रेजेंटेटिव को अपॉइंट करें। सो यहाँ हमने अपना चैप्टर बेसिकली खत्म कर लिया है, that is what is democracy and why democracy. तो अगर आपको इस चैप्टर में कोई भी डाउट हो तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। तो हमने आज के लेक्चर में क्या पढ़ा, हमने पढ़ा बॉर्डर मीनिंग ऑफ DEMOCRACY, हमने पढ़ा आर्ग्यूमेंट्स ऑफ DEMOCRACY और हमने पढ़ा पॉइंट्स अगेंस्ट DEMOCRACY. तो हमने आज के चैप्टर में हमने बेसिकली क्या पढ़ा, हमने पढ़ा Why democracy, यानी DEMOCRACY क्यों इंपॉर्टेंट है, DEMOCRACY का क्या हमारे कंट्री में इम्पैक्ट है, DEMOCRACY कितनी एफिशिएंट है। और फर्स्ट लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था, फर्स्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था What is democracy. So अगर आपको कोई भी डाउट हो तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, हम कोशिश करेंगे कि उस पर एक नई वीडियो ला सके। और फिर भी अगर डाउट रहता है तो आप जाके फिर से एक बार इसका फर्स्ट लेक्चर और सेकंड लेक्चर देख सकते हैं। आपका आई होप आपको पूरा का पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में किसी और टॉपिक के साथ। So till then stay creative, keep learning and most of all have fun. Thank you for watching, see you again, bye bye.